अलो फ्रेंद्स हाव यू आल होप यू आल डूइंग गोड सो दोस्तो प्राइवेसी पॉलिसी ब्लॉगर के लिए आप कैसे बना सकते हैं मैं आपको इस वीडियो में देखाऊंगा वीडियो को सुरू से लाथ लास तक देखिएगा आराम से ठीके अगर वीडियो को स्किप किजेगा तको कुछ समझ में नहीं आएगा ठीके दोस्तो प्राइवेसी पॉलिसी कैसे जनेरेट किजेगा मैं आपको अभी कुछी मिंटों में एक्स्प्रेंट कर दूंगा ताकि आप अपने वेबसाइट के लिए प्राइवेसी पॉलिसी का पेज बना सके आखिर में यह है क्या प्राइविसी पॉलिजी कैसे जाता है कैसेरेट किया जाता है मैं एस व्यडियो में आपको आराम से बताऊंगा मैं ज्यान पे नया है तो चानल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा चानल को सब्सक्राइब नंए मदत बुलियेगा विडयो पसंद आ तो लाक कीजीगा शेयर कीजीगा ताकि दूसरों का भी नाउलेज्ट बडहे पेज पर रिडारेक्ट हो जाएंगी ओके मज़ भी ही है ओके यह देखें यहां पर प्राइवेसी पॉलिसी ओके फ्रेंस सो मैं क्या करता हूं अभी इसे यहां से डिलीट कर देता हूं तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा ओके कि मैंने इसे क्रियेट किसे कैसे किया था ओके सो मैं इसे यहां से पहले प्राइवेसी पॉलिसी को मैं यहां से डिलीट कर देता हूं अब आपको यहां पे जो मैं आपको बता रहा हूँ यह सब ले आउट्स हैं यहां से आप अपने home page का कोई भी चीज यहां से edit कर सकते हैं ठीक है दोस्तों यह सब layout है confusion कोई बात नहीं है आप लोग बिगनर है तो आपको अब यह layout वगरा समझ में नहीं आएगा ठीक है मगर आपको मेरा पिछले वाले जो भी वीडियोस है आपको वहाँ जाके देखना होगा तभी आप समझ पहें कि layout काम कैसा करता है ठीक है फ्रेंज आप देखिए मैं आपको अभी समझा दे रहा हूं यह जितनी भी layout से दोस्तों यह सब templates आते हैं themes आते हैं ठीक है वह inbuilt होते हैं ओके जब भी आपको यह theme download कीजिएगा template download कियेगा तो उनका एक अलग features होता है ठीक है जहाँ पर links html links बहुत सारे वहाँ पर categories themes यह सब लगाने का option आता है सब के जितने भी themes होते हैं तो सबके अलग-अलग features होते हैं ठीक है जैसे मैंने अभी जो theme download किया है उसका features ऐसा है उसमें देखिए यहाँ पर one कितने blocks है one two three four five six seven eight nine ten eleven ठीक है फिर यहाँ पर side में देखिए उसके बाद में footer में देखिए यह सब जाम किया दोस्तों आप link html link बहुत सारे चीज़ एड़ कर सकते हैं category आड़ कर सकते हैं ठीक है दोस्तों ले आउट में आप आके यह जो section है दोस्तों यह है आपका पोस्त का section ठीक है आप जब भी कोई post करेंगे तो आपका विबसाइट को कोई जब रिजिट करेगा तो आपका पोस्त यहाँ पर सब सूब करेगा और यह जितने भी है यहाँ पर लिंक अपका सोसल मेडिया का लिंक्स एफिलेट लिंक्स कुछ भी हो सकता है आप ठीक है यह सब ले आउट के section है मैं आपको सिंपली अभी प्राइवेसी पॉलिशी पेज जनरेटर रिफ्रेंस आप वैसे तो गूगल में जाकर सर्च करेंगे तो वहाँ पे आपको हजारों मिल आप जाकर सर्च कर सकते ठीक है फिर भी मैं आपको इसका लिंक description में दे दूंगा आप इस पर जाकर अपना जो भी प्राइवेसी पॉलिशी है उसको जनरेट कर लीजेगा ठीक है फ्रेंस सो यह मैं आपको दिखा तो आप सिंपल कुछ आत्यान से देखिए आप समझेएग आपको यहां पर लिखेगा जैसे मेरे company का नाम है legend bonds ओके उसके बाद में your website name website का जो मेरा नाम है वह है blogger ओके यह company name, blogger यहां पर मैं अपना यह legend bonds भी दे सकता हूं ठीक है मैं blogger पर मैं simply blogger देता हूं उसके बाद में your website url मांग रहा है url का मतलब कि आपका जो बताता हूं आपका जो home page है यह जो home page है व्यू blog पेज़े यह आपका blogger में आपका post होगा तो तो आपको main blog यह home page ओके तो यह इसी का url वो मांग रहा है तो देखें यह मैं यहां से copy कर लेता हूं कोई confusion नहीं है शिम्पल ये आपको जाना है विव ब्लोग पर जाने के बाद में यहां पर इस वाद क्लिक करना है यहां से इसको कॉपी कर लेना ओके करने के बाद में यहां से फीर नेक्स कर देना नेक्स्क करने बार में यहां से कुछ पूछेंगा, Do you use cookies on your website? So मैं तो मैं yes करूँगा, Okay friends, उसके बाद मैं Do you show advertise through Google Adsense? तो अभी मैं Adsense use नहीं कर रहा हूं, apply नहीं कर रहा हूं, तो मैं इसे no करता हूं, Okay friends, So do you have an advisor third party? So मैं यह yes करूँगा, इसका मतलब है कि Google को छोड़के आपको कोई third parties का कोई लिंक कुछ आपना पे शो करते हैं, Advertisement शो करते हैं, Yes मैं वहाँ पे affiliate link दिया हूआ है, ठीक है friends, तो मैं यहाँ पे yes करूँगा, उसके बाद मैं यहाँ पे next पे click कर दूँगा, करने के बाद में यहाँ पे आपको कंट्रीनिम पूछेगा, आप क्या किजिएगा, आप यहाँ से अपना country दे दीजिएगा, जाए लाइक मेरा इंडिया है मैं इंडिया दे दूँगा, इस्टेट मेरा West Bengal है, तो मैं West Bengal है, मैं West Bengal दे दूँगा, करने के बाद में दीगे दोस्तों यहाँ कोई HTML लिंक नहीं मिलते है, इसमें कोई HTML लिंक है नहीं, यहाँ पर सिंपल एक लिंक है, तो मुझे HTML लिंक क्लिक्रेट नहीं करना पड़ेगा, सिंपल ही मैंना जो उपर का HomePage है, HomePage के उपर में जो लिंक लगाने का Option मिलता है, वहाँ पर मैं इसे लगा दूँगा, तो मैं क्या करूँगा, इसे यहाँ सब कॉपी कर लूँगा, देखे, Copy Link to Clip Board, उके उसके बाद में मैं अपने Layout Section में जाऊंगा, इस Link List पर क्लिक करूँगा, करने के बाद में Add New पर क्लिक करूँगा, करने के बाद में यहाँ पर लिख दूँगा, Privacy Policy, उके उसके बाद यहाँ आऊंगा, वह जो कॉपी मैंने Link कॉपी किया था, वह यहाँ पर क्लिक करदेंगा, Central Telegram क कर्देएक यहाँ State करदेंगा, यहाँ State क से दूँगा, हम इसके बाद मैं यहां पर शेफ कर दूँगा, करने के बाद में और यहां सब्सक्राइब और शेफ करतेंगा, मेरा ओपर प्राइबशी पॉलिसी आ चुका इस पर क्लिक करऊंगा तो मेरा प्राइबसी पॉलिसी जेमर्रेटर यहां पर आप क्शाएर तो यहांप कि अगर मेरे चैनल का सब्स्कliס कर लिजेता काणे वाल जीकिन की सब्सक्राब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लिए यह तक आने वाले इतने वीडियो के नोडिफिकेशन हैं आपको मिलता रहे हैं अगर आप टेक्निकल से रिलेटर वीडियो देखते हैं ठीके आपको टेक्निकली कुछ भी है चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब्सक्राइब करते हैं और हां यूटीब चैनल को सब्सक्राइब बनना मत वीडियो दोस्तों मैं हमसा से कहता हूं ओके और लाइक शेर जरूर कीजेगा ताकि मैं जब भी अप्लोड करूंगा वीडियो तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा ओके लाइक कर दि